भारत एक प्रेम भूमि है जिसके गांव-गांव और शहर-शहर में कई प्रेम गाथाएं गाई जाती हैं। विदिशा जिले की एक ऐसी ही सुप्रसिद्ध अमर प्रेम कथा है। इन अमर प्रेम युगल की याद में एक ऐतिहासिक मंदिर का निर्माण किया गया है। प्रेमिका के नाम पर एक मोहल्ले का नाम रखा गया है। नायिका के मोहल्ले के लोगों का अंतिम संस्कार दूसरे गांव के शमशान घाट में आज भी किया जाता है। यह सुप्रसिद्ध अमर प्रेम कथा विदिशा जिले की तहसील पठारी की है। मध्यकाल में पठारी के एक धनाढ्य संपन्न परिवार की लड़की सारंगा का पठारी के गढ़ी मोहल्ला के एक गरीब परिवार के लड़का सारंगा सदाव्रत से छात्र जीवन पर प्रेम हो गया था। अमर प्रेम कहानी के नायक सदाव्रत और नायिका सारंगा दोनों बड़नगर बड़ोह में शिक्षा लेने जाते थे। इसी दौरान दोनों में प्रेम हो गया था। सारंगा धनाढ्य परिवार की होने के कारण सारंगा का दूसरे राज्य में विवाह हो गया था। सदाव्रत ने रूप बदलकर सारंगा से मुलाकात की और दोनों सारंगा की ससुराल से भाग गए। सारंगा के पति के सुरक्षा कर्मियों ने सदाव्रत सारंगा का पीछा किया। यह दोनों प्रेमी प्रेमिका पठारी के समीपस्थ महात्मा मदन बाबा के कुटिया में छुप गए, जहां दोनों ने अमर मिलन के लिए अपने प्राण प्रेम बेदी पर न्यौछावर कर दिए। विदिशा पठारी से आशीष सहेले की रिपोर्ट।
जो पठारी क्षेत्र की सदाव्रत सारंगा की जो अमर प्रेम गाथा के है वो दूर दूर तक विख्यात है। और सारंगा जो इस प्रेम कथा की जो नायिका है उसके नाम पर एक मोहल्ला बसा हुआ है और इन दोनों का जहाँ पर मिलन हुआ था वहाँ कुटकेश्वर मंदिर बना हुआ है। जो दंत कथाएं बुजुर्गों के द्वारा बताई जाती हैं वो ये बताते हैं कि सदाव्रत गली मोहल्ले के रहने वाले थे और सारंगा जो आज सारंगा मोहल्ला है वो वहाँ की रहने वाली थी और वो धनाढ्य परिवार से थी, तो इसलिए उसका विवाह दूसरे राज्य में कर दिया गया था। और सदाव्रत ने भेष धारण नए नए भेष रखकर और उसका पता किया और जब वो वहाँ से भाग कर आए तो पठारी के समीपस्थ एक बाबा मदन बाबा जी थे, उनके कुटिया में ये लोग रुके और वहाँ पर ही उन्होंने हमेशा के लिए प्रेम अमर कर दिया और उन्होंने प्रेम की बलि पर अपने बलिदान दे दिया। इसीलिए पठारी में आज भी उस मोहल्ले में आज सारंगा मोहल्ले के लोग अंतिम संस्कार करने नहीं जाते हैं, जबकि पठारी के पास जो ग्राम बड़ो है वहाँ जाकर अंतिम संस्कार करते हैं। ऐसी कई परंपराएं हैं जो इस बात का सबूत देती हैं कि सदाव्रत सारंगा की जो फेमस लव स्टोरी है वो पठारी की है।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।